दोस्तों, कोई भी व्यक्ति अगर वसीयत करता है तो ऐसा समझा जाता है कि वो उस व्यक्ति की जो वसीयत वो करता है वो उसकी अंतिम इच्छा होती है। अगर किसी व्यक्ति ने धन कमाया है, प्रॉपर्टी जोड़ी है और ये धन या प्रॉपर्टी जो कि उसकी चल या अचल संपत्ति में बटी हुई होती है, ऐसे में अपने पूरे जीवन काल के दौरान जोड़ी उस संपत्ति के संबंध में वो व्यक्ति वसीयत कर सकता है और अपनी कमाई का मालिक या उत्तराधिकारी किसी को भी बना सकता है। वसीयत का मतलब होता है किसी व्यक्ति द्वारा अपने जीवन काल के दौरान कमाई पूरी संपत्ति के संबंध में कोई निर्णय लेना जिसमें यह उल्लेखित किया गया हो, लिखा गया हो कि उसके मर जाने के बाद उसकी संपत्ति किसे दी जानी चाहिए। जब तक वो व्यक्ति जीवित रहता है तब तक संपत्ति उस व्यक्ति की होती है और जब उस व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है तो संपत्ति उसके द्वारा तय किए गए व्यक्ति को दे दी जाती है। अगर कोई व्यक्ति बगैर वसीयत के मर जाता है तो उसकी संपत्ति का बंटवारा उत्तराधिकार कानून के तहत किया जाता है। दोस्तों, ऐसा माना गया है कि वसीयत किसी व्यक्ति की अंतिम इच्छा होती है, इसलिए उसमें कोई हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए। इसलिए वसीयत को किसी भी प्रकार की कानूनी कार्रवाई से दूर रखा गया है। किसी भी वसीयत को लिखने के लिए ना तो किसी स्टैम्प पेपर की जरूरत होती है और ना ही उसका रजिस्टर्ड करवाना जरूरी होता है। हाँ, अगर कोई व्यक्ति चाहे तो वसीयत को रजिस्टर जरूर करा सकता है। दोस्तों, आज के युग में एक कहावत बड़ी चरित्रार्थ हो रही है, ना बाप बड़ा ना भैया, सबसे बड़ा रुपया। आजकल घर परिवारों में संपत्ति को लेकर लड़ाई झगड़े होना बेहद आम बात हो गई है। लोग लालच में इतने अंधे हो चुके हैं, लालच से इतने भर चुके हैं कि किसी की आंखों में माँ बाप भाई बहन की शर्म नहीं बची है। दोस्तों, जमीन जायदाद को लेकर लोग एक दूसरे को मारने काटने पर उतारू हैं और मुद्दा बस इतना है कि परिवार के कुछ सदस्य सारी संपत्ति को हड़पना चाहते हैं बस, और इसी अपनी इच्छा को पूरी करने के लिए फर्जी वसीयत बना दी जाती है। दोस्तों, एक बात समझने की है कि वसीयत को लिखने के कुछ तरीके होते हैं और उससे संबंधित कुछ कानून भी बनाए गए हैं। ऐसे में अगर वसीयत उचित तरीके से नहीं बनाई गई है और आधारहीन है तो उसे अदालत में चुनौती देकर उसे फर्जी साबित किया जा सकता है। मैं आप लोगों को कुछ ऐसे आधार, कुछ ऐसे ग्राउंड्स बताने जा रहा हूं जिनके जरिए ऐसी वसीयत को फर्जी साबित किया जा सकता है जो पहले से ही फर्जी तरीके से तैयार की गई होती है। दोस्तों, अगर वसीयत में कुछ ऐसे फैक्ट्स या तथ्य प्रतीत होते हैं, कुछ ऐसा दिखाई पड़ता है, कुछ ऐसा लगता है कि उक्त वसीयत वसीयत लिखने वाले की इच्छा के विरुद्ध लिखी गई है, ऐसा प्रतीत होता है, तो ऐसी वसीयत को कोर्ट में चुनौती दी जा सकती है। इच्छा के विरुद्ध वसीयत तब होती है जब व्यक्ति लिखना नहीं चाहता हो लेकिन उससे वसीयत लिखवा ली गई हो, ऐसी वसीयत फर्जी होती है। अगर वसीयत किसी प्रकार के असम्यक असर या दबाव में लिखवाई गई है तो ऐसी वसीयत का भी कोई लीगल वैलिडेशन नहीं होता है। असम्यक असर वो होता है जिसमें लिखने वाला जिस व्यक्ति के हित में वसीयत लिखने जा रहा है उसके ऊपर उसका कोई असर हो, किसी प्रकार का कोई दबाव हो, किसी प्रकार के उसके प्रभाव में लिख रहा हो, और ये स्वतंत्र सहमति नहीं मानी जा सकती। अगर कोई व्यक्ति इतना बीमार है कि उसे किसी भी बात का होश नहीं रहता है, अगर ऐसे बीमार व्यक्ति से कोई वसीयत लिखवा ली गई है तो ऐसी वसीयत को वैध नहीं माना जा सकता। ऐसी वसीयत इसलिए अवैध मानी जाती है क्योंकि किसी बीमार व्यक्ति की बौद्धिक क्षमता लगभग समाप्त हो जाती है और ऐसे में वो कोई भी ठीक तरह का निर्णय नहीं ले पाता है। ऐसी स्थिति में उसे कोई भी समझ नहीं होती है कि वो कैसे निर्णय ले रहा है, कैसा उनका असर आएगा और उस निर्णय का परिणाम क्या निकलेगा। इसलिए ऐसी वसीयत की कोई लीगल वैल्यू नहीं होती है, वो शून्य मानी जाती है। दोस्तों, अक्सर देखने में आता है कि लोग अपने बीमार माता-पिता से अपने नाम पर वसीयत लिखवा लेते हैं। माता-पिता बेचारे ये भी नहीं समझ पाते कि उन्होंने कैसे कागजों पर हस्ताक्षर किए हैं। वसीयत एक कोरे कागज पर भी मान्य है, उसके रजिस्ट्रेशन की कोई आवश्यकता नहीं होती। इसलिए ऐसे दस्तावेज को कोई भी व्यक्ति घर पर ही एक कोरे कागजात पर साइन करा के या अंगूठा लगवा कर भी लिख सकता है। दोस्तों, किसी भी वसीयत को इनवैलिड या अवैध साबित करने के लिए अगला आधार है गवाह। किसी भी वसीयत में दो गवाहों की जरूरत होती है और ये गवाह साबित करते हैं कि वसीयत उनके सामने लिखी गई थी और लिखने वाले ने ऐसी वसीयत को पढ़कर सुनाया था और उसके बाद ही उस वसीयत पर हस्ताक्षर किए गए थे। दोस्तों, गवाहों के रूप में जिन लोगों ने हस्ताक्षर किए हैं उन लोगों का जीवित होना भी जरूरी होता है। अगर ऐसे व्यक्तियों के हस्ताक्षर गवाह के रूप में ले लिए जाएं जो पहले से ही बीमार थे या इतने बूढ़े थे, वृद्ध थे कि उनके जल्दी मर जाने की संभावना थी, ऐसे मामले में भी वसीयत संदेह के घेरे में आ जाती है और अदालत में चुनौती दी जा सकती है। किसी भी वसीयत में गवाहों का आधार एक महत्वपूर्ण आधार होता है, इसलिए यह भी देखा जाता है कि वसीयत में जिनकी गवाही लगी हुई है उनका वसीयत लिखने वाले व्यक्ति से और जिसके लिए, जिसके हित में वसीयत लिखी गई है उसके साथ उन गवाहों का क्या रिश्ता है। अगर गवाह ऐसे हैं जिस व्यक्ति के हित में वसीयत लिखी गई है उसके कोई रिश्तेदार है या कोई मित्र है, तो कोर्ट का मानना होता है कि हो सकता है वसीयत फर्जी हो, इसलिए ये चैलेंजेबल होती है, चैलेंज की जा सकती है ऐसी वसीयत। दोस्तों, अब आता है वो आधार जहां अच्छे अच्छे वसीयत बनाने वाले गच्चा खा जाते हैं और फर्जी वसीयत पकड़ी जाती है। किसी भी वसीयत का कंटेंट उसकी वैलिडिटी प्रूव करने के लिए मेजर रोल प्ले करता है। अगर कोई वसीयत, किसी वसीयत में किसी भी उत्तराधिकारी को बेदखल कर दिया गया है और ऐसी बेदखली क्यों की गई है इस बात की जानकारी नहीं लिखी गई है या उन कारणों का जिक्र नहीं किया गया है जिन कारणों से किसी ऐसे उत्तराधिकारी को संपत्ति नहीं दी गई है, उसको बेदखल कर दिया गया है, तो ऐसी वसीयत भी फर्जी मानी जा सकती है। क्योंकि ऐसा माना जाता है कि अगर किसी व्यक्ति ने कुछ उत्तराधिकारियों को संपत्ति देने से इनकार किया है तो ऐसे इनकार के पीछे क्या कारण हो सकते हैं वो भी बताया जाना चाहिए। उदाहरण के तौर पर जैसे अगर कोई संतान या उत्तराधिकारी जिस व्यक्ति की संपत्ति है उस व्यक्ति के प्रति ठीक आचरण नहीं रखता है, या फिर वो पथ भ्रष्ट हो चुका है, या उसने धर्म परिवर्तन कर लिया है, या फिर किसी प्रकार के अनुचित कार्यों में इन्वॉल्व हो गया है, संलिप्त रहता है, ये सभी ऐसे कारण हैं जो किसी भी व्यक्ति को संपत्ति नहीं दिए जाने के आधार बनाए जा सकते हैं। इसलिए वसीयत में यह भी देखा जाता है कि जिसे संपत्ति नहीं दी गई है उसे वो संपत्ति क्यों नहीं दी गई है, उसके पीछे क्या कारण रहे हैं। इसके अलावा किसी भी पागल व्यक्ति द्वारा कोई वसीयत नहीं की जा सकती, क्योंकि एक पागल व्यक्ति को अपने हित में कोई भी निर्णय लेने की क्षमता उसके पास नहीं होती है, ना सोचने की ना समझने की। इसलिए कानून किसी भी पागल या मेंटली अनसाउंड पर्सन को वसीयत करने से प्रिवेंट करता है, रोकता है, क्योंकि एक पागल व्यक्ति का हित उसके केयर टेकर उससे बेहतर जानते हैं, इसलिए एक पागल व्यक्ति वसीयत नहीं कर सकता। अगर ऐसे किसी व्यक्ति से वसीयत करवा ली गई है जो मानसिक रूप से स्वस्थ नहीं है, ऐसी वसीयत को अदालत में चुनौती देकर अवैध घोषित करवाया जा सकता है। दोस्तों, एक बात हमेशा ध्यान रखिए, वसीयत का उसके रजिस्ट्रेशन या उसके रजिस्टर्ड होने से उसका कोई संबंध नहीं होता है। अगर एक वसीयत रजिस्टर करवा ली गई है और फिर लिखने वाले ने कोई दूसरी वसीयत कोरे कागज पर लिख दी है, तो ऐसे में दूसरे वाली वसीयत वैध होगी जो कोरे कागज पर लिखी गई है। पहले वाली वसीयत भले ही रजिस्टर्ड हो, लेकिन उसकी कोई कानूनी वैल्यू नहीं होगी, कोई लीगल वैल्यू नहीं होगी, कोई कानूनी बल उसको प्राप्त नहीं होगा, क्योंकि वसीयत के मामले में कानून ये कहता है कि कोई भी व्यक्ति अपनी वसीयत को कभी भी बदल सकता है और कोई भी वसीयत अंतिम वसीयत हो सकती है। व्यक्ति ने मरने से ठीक पहले जिस वसीयत को लिखा है उसी वसीयत को ही अंतिम वसीयत माना जाता है, फिर बेशक वो कोरे कागज पर ही क्यों ना लिखी गई हो। दोस्तों, अगर वसीयत को लेकर कोई भी प्रश्न है या कोई भी समस्या है तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि जरूरी जानकारी आप लोगों तक पहुंचती रहे। नमस्कार।